परिचय चात्रो, इन संख्याओं को देखो, क्या आप जानते हैं कि इन संख्याओं को हम क्या कहते हैं? हाँ, ये वास्तविक संख्याएं हैं. सेर्फ, क्या एक आपरिमे संख्या भी वास्तविक संख्या होती है? हाँ आपरिमय संख्याएं भी वास्तविक संख्याएं होती हैं कोई भी परिमय या आपरिमय संख्या वास्तविक संख्या कहलाती है आओ आज हम परिमय और आपरिमय संख्याओं के बारे में सीखते हैं उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आपरिमय संख्या को परिभाशित करना यह दिखाने में कि संख्या आपरिमय है या नहीं परिमय संख्याओं और उनके दशमलो प्रसार को बताना परिमय संख्याओं को दशमलो प्रसार में परिवर्थित करना अपरिमय संख्याओं का पुनर भ्रहमन हम जानते हैं कि परिमय और अपरिमय संख्याओं मिलकर वास्तविक संख्याओं बनाती हैं किसी संख्या को आपरिमै कहते हैं यदि इसे P बटे Q के रूप में नहीं लिखा जा सके जहां P और Q पूडांख है और Q बराबर नहीं हो शूने के आपरिमै कार्थ है जो परिमै नहीं है सबसे प्रसिद आपरिमै संख्या वर्गमूल दो है अन्योधारण है पाई बराबर 3.141592 और 0.101101110 इत्यादी आपरिमै संख्याओं से संबंधित प्रमै प्रमै मान लिजिए कि P एक अभाज्य संख्या है यदि P वर्ग A को विभाजित करती है तो A को भी विभाजित करेगी जहां A एक धनात्मक पूरांख है आईए इस प्रमै को सिध्ध करें उपत्ति पहले हम A का अभाज्य गुडन खंडन करते हैं जो की इस प्रकार है A बराबर P एक पी दो इत्यादी P N तक जहां P एक पी दो इत्यादी P N तक अभाज्य संख्याय हैं परंतु आवश्यक रूप से भिन्न नहीं है आता वर्ग A बराबर P एक पी दो इत्यादी P N तक पी एक पी दो इत्यादी P N तक बराबर वर्ग P एक वर्ग P दो इत्यादी P N तक अब ये दिया है कि वर्ग A को P विभाजित करती है इसलिए अंक गणित के आधार भूत प्रमे के अनुसार P वर्ग A का एक अभाज्य गुडन खंड है हम पाएंगे कि वर्ग A के अभाज्य गुडन खंड केवल P एक P दो इत्यादी P N है इसलिए P को P एक P दो इत्यादी P N तक में से ही एक होना चाहिए अब चुकि A बराबर P एक P दो इत्यादी P N तक है हम कह सकते हैं कि P A को विभाजित करती है आईए अपसित करें कि वर्ग मूल दो अपरिमय है मान लीजिए वर्ग मूल दो परिमय है इसकार्थ है कि ये दो पुडां को P और Q के भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है वर्ग मूल दो बराबर है P बटे Q के ये समिकरण एक है हम मान सकते हैं कि P और Q में कोई उभेनेस्ट गुणन खंड नहीं है यदि कोई उभेनेस्ट गुणन खंड हो तो हम अंश और भाजक में उसे काड सकते हैं वर्ग करने पर दोनों पक्षों को हमें प्राप्थ होता है दो बराबर है वर्ग P बटे वर्ग Q के ये समिकरण दो है जो इंकित करता है वर्ग P बराबर है दो वर्ग Q के ये समिकरण तीन है अताहा वर्ग P सम है ये तभी सत्य होगा जब P स्वैम सम होगी लेकिन तब वर्ग P वास्ताओं में चार से विभाचे होगी इसी प्रकार वर्ग Q और इसी लिए Q भी सम होगी अता P और Q दोनों सम हैं जो की हमारी पूर्व मानिता के विरुधा भासी है कि उनका कोई उभेनिस्ट गुणन खंड नहीं है दो का वर्ग मूल परिमें नहीं हो सकता उदारण आईए अब एक उदारण हल करें सिद्ध कीजिए कि एक बटे वर्ग मूल दो अपरिमें है उपत्ती इसके विप्रीत ये मान लीजिए कि एक बटे वर्ग मूल दो परिमें है यानि हम ऐसे सह अभाजे A और B जिसमें B शून के बराबर ना हो प्राप्त कर सकते हैं कि एक बटे वर्ग मूल दो बराबर हो A बटे B के अता B बटे A बराबर वर्ग मूल दो या वर्ग मूल दो बराबर B बटे A चुकि A बी पुडांक है हम पाते हैं कि B बटे A परिमें है और इसलिए वर्ग मूल दो परिमें है किन्तु ये इस तथ्य का विरोधाभास है कि वर्ग मूल दो अपरिमें है हमें ये विरोधाभाज अपनी तरूटी पूम कल्पना के कारण प्राप्त हुआ है कि वर्गमोल दो परिमבר संख्या है उधारण सिद्ध कीजिए कि 7 वर्गमोल पांच आ परिमय है आए इसके विपरीत ये कल्पना करें कि 7 वर्गमोल पांच परिमया है यानि हम ऐसे सह अभाज्य A और B जिसमें B 0 के बराबर ना हो प्राप्त कर सकते हैं कि 7 वर्गमूल 5 बराबर हो A बटे B के अताहा A बटे B बटे 7 बराबर है वर्गमूल 5 के या वर्गमूल 5 बराबर है A बटे B बटे 7 के चुक्कि A, B पुनांक है इसलिए हम पाते हैं कि A बटे B बटे 7 परिमय है और इसलिए वर्गमूल पांच परिमय है किन्तु ये इस तथे का विरोदा भास है कि वर्गमूल 5 आ परिमय है हमें ये विरोदा भास अपनी तुरुटी पून कलपना के कारण प्राप्थ हुआ है कि साथ वर्ग मूल पांच परिमे संख्या है। आप विद्याले के दिनों से जानते हैं कि परिमे संख्याों का दश्यमलव प्रसार या तो सांथ होता है या फिर असांथ आवर्ती वहीं आपरिमे संख्याओं में ऐसा नहीं होता। अताहा उधारन के लिए, शुनिये दशमलव एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन इत्यादी। एक दो तीन का परिमित आवर्ध परिमै है। वास्ताओं में ये 41 बटे, 333 के बराबर है। वहीं 0.123456789, 101112131415 इत्यादी, जो की आवर्ती नहीं है, आपरिमे है. सांथ दशमलव यदि दशमलव के बाद अंकों की संख्या परिमित होती है, तो दशमलव सांथ होता है. जैसे 2.57, 3.1925, 0.333, असांथ दशमलव यदि दशमलव के बाद अंकों की संख्या आपरिमित होती है, तो दशमलव असांथ होता है. जैसे दू दशमलव, एक, तीन, साथ, दो, पांच, एक, तीन, दो, एक, पांच, इत्यादी. एक दशमलव, शूने, एक, शूने, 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 एक, शूने, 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 एक, इत्यादी. परिमित संख्याओं और उनके दशमलव प्रसार से संबंधित प्रमैं. पांच की घाथ M के रूप का है, जहां N, M, रणेतर, पुनांख है. उधारण, शूने, दशमलव, एक, आठ, तीन, साथ को निम्न प्रकार भी लिखा जा सकता है. हम जानते हैं कि परिमित संख्या, P बटे Q को दीरक विभाजन वेधी से दशमलव प्रसार में परिवर्तित किया जा सकता है. इस उधारण को देखें. यहां हम देख सकते हैं कि P बटे Q के रूप की परिमित संख्या, जहां Q, दो की घात N, पांच की घात M के रूप का है, को A बटे B के ऐसे तुल्ले परिमित संख्या में बदला जा सकता है, जहां B, दस की कोई घात है. इस प्रकार की परिमित संख्या का एक सांत दशमलव प्रसार होगा. एक अन्य बाद ध्यान देने वाली है कि सांत दशमलव प्रसार को अब परिमित शुन्यों की आवर्त के रूप में भी देखा जा सकता है. इस इस्थिती में सांथ दशमलव प्रसार भी आवर्थी होते हैं प्रमय मानली जीए की X बराबर P बटे Q एक परिमय संख्या है Q का अभाजे गुणन खंडन दो की घात N, पांच की घात M के रूप का है जहां N, M रिने तर पूनांख है तो X का दशमलव प्रसार सांथ होगा आईए एक उधारण हल करें दीरक विभाजन किये बिना बताईए कि निम्न परिमय संख्या का दशमलव प्रसार सांथ होगा या असांथ आवर्थी होगा हम इसे निम्न प्रकार लिख सकते हैं यहां Q बराबर 5 की घात 5 जोकी 2 की घात N, 5 की घात M, N बराबर 0, M बराबर 5 के रूप का है अताहा परिमय संख्या 13 बटे 3125 का सांथ दशमलव प्रसार होगा प्रमय मान लिजिए कि X बराबर P बटे Q एक परिमय संख्या है Q का अभाज्य गुणन खंडन 2 की घात N, 5 की घात M के रूप का नहीं है जहां N, M रणेतर पुनांख है तो X का दशमलव प्रसार असांथ आवर्थी होगा आईए 17 बटे 8 का दशमलव प्रसार लिखें ये 2.125 होगा इसी प्रकार 15 बटे 1600 का दशमलव प्रसार 0.00975 होगा क्या आप जानते हैं अल्गोरिथम शब्द नोवी शताब्दी के फारसी गणितक के अल्खौरिजमी के नाम से आया है यहां तक की अल्जब्रा शब्द भी उनकी लिखी एक किताब हिसाब अल्जब्र वा अल्मुकाबला से आया है सारांश पी और क्यू से अभाज्य संख्याए हैं और क्यू का अभाज्य गुडन खंडन दो की घात एन पांच की घात एम के रूप में है जहां एन एम रणेतर पुणांख है मालीजिये एक्स बराबर पी बटे क्यू एक परिमय संख्या क्यू का अभाज्य गुडन खंडन दो की घात एन पांच की घात एम के रूप का है जहां एन एम रणेतर पुणांख है तो एक्स का दशमलब्रसार सांथ होता है क्यूंका अभाजी गुणन खंडन दो की घात N, पांच की घात M के रूप का नहीं है, जहां N, M रिनेतर पुडांख है, तो X का दश्यम्र प्रसार असांथ होता है.